नमस्कार मैं पूजा वशिष्ट आप सभी का बोल्ड स्काई में स्वागत करती हूँ आज तक आपने नीबू के रस के कई फाइदे सुने होंगे खाने का स्वाद बढ़ाने से लेकर तवचा की रंगत निखारने तक के लिए नीबू के रस का इस्तेमाल किया जाता है इसके एंट्री इंफ्लेमेंट्री और एंट्री बैक्टिरियल गुड़ों के कारण ही कई लोग से तवचा और बालों के लिए आजमाय जाने वाले घरेलू नुस्खों में भी शामिल करते हैं पर क्या आप जानते हैं कि नीबू का रस अगर सीधा तवचा पर लगाया जाए तो यह फाइदे की जगा आपके तवचा को नुकसान भी पहुंचा देता है जी हाँ एक्सपर्ट्स की माने तो तवचा पर नीबू का सीधा प्रयोग करने से व्यक्ति को कई तरह की स्किन परेशानियों से जूजना पड़ता है तवचा पर सीधा नीबू का रस लगाने के नुकसान नीबू में मौजूद माइक्रोब्स बन सकते हैं ऐलर्जी का कारण जी हाँ, कई नीबू में कुछ ऐसे माइक्रोब्स मौजूद होते हैं जो तवचा को नुकसान पहुँचा कर फंगल इंफेक्शन या स्किन एलर्जी जैसे कई रोगों का कारण भी बन सकते हैं तवचा की सैंसिटिविटी बढ़ा सकता है नीबू में मौजूद साइट्रिक एसेड तवचा की सैंसिटिविटी बढ़ा कर तवचा में रेडनेस और एलर्जी पैदा कर सकता है ओली या सैंसिटिव इसकिन वाले लोगों को तवचा पर नीबू का सीधा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए खुजली और रेशिस नीबू के रस में एसिडिक पी एच होता है इसकी पी एच वैलियर टू होती है जो तवचा में जरन, हाइपर पिग्मेंटेशन और सूरज की रोष्णी से समवेदन शीलता पैदा कर सकती है जिसकी वज़ा से व्यक्ति को गंबीर, खुजली और रेशिस की समस्या भी उत्पन हो सकती है एक्ने नीबू का रस एक्ने और पिंपल्स की परिशानी बढ़ाने का काम भी कर सकता है नीबू में मौजूद एसिडिक पी एच लेवल ज्यादा होने की वज़ा से ये तुचा की नैच्रल ओयल को कम करके एक्ने और पिंपल्स की समस्या को भी पैदा कर सकता है तुचा हो सकती है ड्राइ नीबू में मौजूद साइट्रिक एसिड की अधिक मात्रा तुचा में सूखा पर रेडनेस जैसे समस्या पैदा कर सकती है अगर आपकी तुचा पहले से ही काफी ड्राइ है तो इसके प्रभाव से और भी ज्यादा कम भी हो सकती है अमीद है ये जानकारी आपके काम आईगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही और चीज़ों के लिए चानल बोल्स काई को सब्सक्राइब जरूर करें